नमस्कार मित्रों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल पर। यहाँ हम बात करेंगे NEET 2021 की अनुमानित रैंक के बारे में कि आपके अगर आपके 400 प्लस मार्क्स आते हैं तो आपकी रैंक कितनी होगी, यानी आप कितने पायदान पर होंगे और लास्ट ईयर के कंपेयर में कितना कट ऑफ जाएगा इस बार 2021 में 2020 के कंपेयर में एक दो अंक नीचे रहेगा या ऊपर रहेगा। इन्हीं सभी मुद्दों पर हम बात करेंगे इस पर्टिकुलर वीडियो में। तो आइए शुरू करते हैं आज का ये महत्वपूर्ण वीडियो। उससे पहले अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना आप ना भूलें। देखिए, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, आप सभी लोगों ने नोटिफिकेशन को भी बहुत ध्यानपूर्वक पढ़ा होगा, समझा होगा कि सामान्य वर्ग के उम्मीदवारों के लिए नीट कट ऑफ 2021 में 50 परसेंटाइल है, यानी 50 परसेंटाइल से अगर आप ऊपर आते हैं तो आपकी चीज़ें आप कट ऑफ में हैं। जबकि S C S T O B C उम्मीदवार के लिए 40 परसेंटाइल है, यानी 10 परसेंटाइल का इसमें डिफरेंस रखा गया है। तो ये सामान्य वर्ग यानी अनरिजर्व्ड जो कैंडिडेट हैं, जो अनारक्षित हैं, जो सभी वर्गों के लोग हैं, अगर वो शामिल होते हैं तो उनके लिए वो 50 परसेंटाइल है और यहाँ S C S T O B C के लिए 40 परसेंटाइल है। अगर जो है हैंडीकैप्स आते हैं सामान्य वर्ग के तो वो आपके पैंतालीस वहाँ परसेंटाइल रहेगा, कट ऑफ का पैंतालीसवां रहेगा, यानी जो नीट का कट ऑफ रहेगा उसका पैंतालीसवां परसेंटाइल रहेगा। इस बार की परीक्षा में जो है, जो परीक्षा है इस बार को लेकर ये उम्मीद जताई जा रही है कि इस बार कट ऑफ पिछली परीक्षा की अपेक्षा एक से दो फीसदी नीचे आ सकता है। तो यानी जो टोटल कट ऑफ है वो एक से दो फीसदी नीचे रहने की पूरी उम्मीद है। अब यहाँ हम बात कर लेते हैं मार्क्स के आधार पर मिलने वाला अनुमानित रैंक के बारे में। अगर आपके जो है परीक्षा के आधार पर जो आपको मार्क्स मिलेंगे और का अनुमान लगाया है, अगर आपने सभी लोगों ने आपने अनुमान लगा लिया होगा तो आप अपना अनुमानित रैंक नीचे देख सकते हैं। अगर आपके मार्क्स इनके इनके बीच में है तो आप रैंक देख सकते हैं। जैसे 720 है अगर आपको, तो आपके संभवतः आपकी पहली ही रैंक होगी, उसमें नो डाउट्स। अगर डेट ऑफ बर्थ में कोई डिफरेंसेस नहीं आते, वहाँ कई लोग 120 नहीं लाते, तो आपकी एक ही रैंक रहेगी, फर्स्ट रैंक रहेगी। और 718 से 708 के बीच में यानी 10 अंक का जो ये डिफरेंस आपका आएगा, इसमें 31 कैंडिडेट्स इन टू से 31 यानी 30 कैंडिडेट्स इसके अंदर आ जाएंगे। आप देखिए ये 10 अंक आपके घटेंगे और शुरुआत के 10 अंकों में आपके 30 कैंडिडेट्स इसमें आ जाएंगे। फिर उसके बाद आप 701 से यानी छः सौ अट्ठावन तक की अगर बात करें तो यहाँ आपके पास करीब 2900 कैंडिडेट्स यानी 700 प्लस आप कह सकते हैं, 700 प्लस जो है लाने वाले कैंडिडेट्स तीन हज़ार हो जाएंगे। फिर उसके बाद जो है सिक्स हंड्रेड फिफ्टी सेवन से लेके जो है यहाँ पर आप समझ सकते हैं ये फिफ्टी एट है, यहाँ पर आपने देखा कि ये सेवन हंड्रेड सेवन से और सिक्स हंड्रेड फिफ्टी एट यानी छः सौ अट्ठावन से ऊपर नंबर लाने वाले लोग आपके यहाँ तीन हज़ार के आसपास लोग हो जाते हैं। इसी तरीके से 600 नंबर आप मान लीजिए टोटल ऑन एन एवरेज पाँच सौ अट्ठानबे है यहाँ पर, तो यानी 600 प्लस लाने वाले आपके यहाँ देखिए ये तीन हज़ार आप यहाँ से माइनस कर दीजिए इसमें से, तो चौबीस हज़ार यानी कुल इक्कीस हज़ार लोग हो जाएंगे, यानी इक्कीस हज़ार के आसपास आपकी रैंक जा सकती है अगर आपके पाँच छः सौ प्लस नंबर हैं तो। इसी तरीके से चार सौ अट्ठानबे की अगर हम बात कर लें तो चार सौ अट्ठानबे मतलब पाँच सौ, पाँच सौ प्लस अगर आपके पास हैं तो एक लाख एक हज़ार एक सौ सैंतीस यानी आप यहाँ चौबीस हज़ार पाँच सौ चौंतीस माइनस कर दीजिए इसमें से, तो यानी आपके पचहत्तर हज़ार के आसपास जो रैंक है सेवेंटी फाइव थाउजेंड के आसपास आपकी रैंक पहुंच जाती है। इसी तरीके से तीन सौ अट्ठानबे यानी और फोर हंड्रेड प्लस की हम जो बात कर रहे थे, जो हमने अब थंबनेल में भी रखा है यहाँ पर, इस प्रकार आप देख सकते हैं जो हमने 400 प्लस का जो टाइटल दिया था उसमें आप यहाँ दो लाख पंद्रह हज़ार रैंक यानी आपकी करीब होगी, तो उसमें से एक लाख आप ये निकाल सकते हो। तो इतने कैंडिडेट्स आपके हैं, आपकी जो रैंक आ रही है यानी आप 400 प्लस जो हैं कैंडिडेट्स हमने बता दिया कि कितने कितने कहाँ पचहत्तर हज़ार के बीच में कैंडिडेट इसके बीच में आएंगे, फिर उसके इसके बीच में आएंगे, उसके उसके बीच में आएंगे, यानी जो पूरा आकलन है अगर आपके 400 प्लस मार्क्स आते हैं टोटल और ऑल ऑन एवरेज, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपकी जो रैंक है वो दो लाख पंद्रह हज़ार के आसपास तक रैंक होगी टोटल। तो दो लाख पंद्रह हज़ार रैंक जो है अगर आप 400 प्लस लाते हैं, अगर इससे कम लाते हैं तो आप अनुमान और लगा सकते हैं कि कितनी ज़्यादा रैंक आपकी होगी। तो उम्मीद करते हैं एक बार आप फिर से देख सकते हैं यहाँ पर कि 720 नंबर यानी टोटल नंबर आप अगर लाते हैं तो एक रैंक है, 718 यानी 708 के ऊपर है तो आपके थर्टी फर्स्ट रैंक तक आप यानी इतने लोग होंगे इसमें। फिर उसके बाद शामिल हो जाते हैं और छः सौ अट्ठावन नंबर या उससे ज़्यादा लाते हैं तो उनतीस सौ रैंक के आसपास आपकी रैंक आ जाएगी। और इस तरह आप जो है 600 प्लस नंबर लाते हैं तो चौबीस हज़ार रैंक तक के अंदर आप होंगे। इसी तरीके से आपके पास आप देख लीजिए 600 नंबर अगर आप लाते हैं तो चौबीस हज़ार के आसपास, अगर आप 500 लाते हैं नंबर तो आपके एक लाख के अंदर होगी रैंक, अगर आप 400 लाते हैं तो दो लाख के आसपास आपकी रैंक दो लाख तक पहुंच जाएगी। तो मिलते हैं अगली अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय।